तो बिर्यानी के लिए सबसे पहले हमें चाहिए बास्मती राइस यह बास्मती राइस को मैं धो के 30 मिनिट्स के लिए सोख करने के लिए रख दूंगे और अब मैं इसमें बिर्यानी का मसाला इसका टोटल नाम जो भी है यह चार तरीके की बिर्यानी के मसाला आते हैं इसका टोटल डिटेल में डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी कॉंटिटी और नाम के साथ तो आप वहां से डिटेल में चेक कर लीजिए यह मेरी सोक राइस है और मैंने इसमें बिर्यानी का मसाला एड़ कर दिया है और मैं इसमें आट करूंगी वेजटेबल ओयल ताकि चावल एक दूसरे के साथ चिपके ना बिल्कुल इंडिविज्वल रहे और तेल एट करने के बाद मैं इसमें एट करूंगी स्वाधनुसार नमक ताकि बिर्यानी का जो चावल है वो बिल्कुल टेस्ट फुल हो फीका ना लगे और इसके उपर मैंने दो बेलीव एट किया है एंड जो हमारा गरम मसाला होता है सिनेमन लाइची छोटी लाइची बड़ी लाइची लॉंग वो सारा हम इसमें एट करेंगे और मैंने इसमें कुछ पेपर कॉंस भी आट हैं और अब मैं इसमें एट करूंगी बॉइल्ट पटेटोस ताकि जो हमारा बिर्यानी का पूरा फ्लेवर है वो आलू में भी सोक करें और इसको हलके हातों से में सारा कुछ को मैंने अभी मिक्स कर दिया बिल्कुल हलके हातों से ताकि मेरी चावल तूटे ना और यह मेरा मैर 30 मिनिट पहले मैरिनेट कर दिया था मैरिनेशन का पूरा डिटेल में डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगे आप वहां से देख लीजिए और मैंने तीन मीडियम साइज के प्यास को स्लाइस कर लिया है बिल्कुल फाइन चॉप की जरूरत नहीं है स्लाइस कर लिया है और कुकिंग के लिए हमें चाहिए मस्टर ओयल आप चाहे तो वेजिटेबल ओयल में कुक कर सकते हैं बट मस्टर और एड मोर फ्लेवर इनाव तो मेरा तेल बिल्कुल हीटेड है और मैं इसमें जो हमां मेरे स्लाइस किये वे आनियंस ते वह एट कर दूंगी और इनको तब तक भूनूंगी जब तक कि ये मेरे बिर्यानी की राइस है जो मैंने 100% पका लिया है कुछ 80-90% का बात नहीं है और मैं इसका जो एकसेस पानी है उसको निकाल लूंगी और जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसका पानी पूरा निकाल लिया है और राइस को मैं ठंडी होने के लिए फैन के निची या नॉर्मल ही रख दूँगी हमारी प्यांज बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और अब मैं इसमें चिकन के पीसेस एड़ कर दूँगी और अगेन आम सेंग कि ये पूरा कुकिंग ही लो फ्लेम में होगा और इसमें कोई भी तरीके का पानी हलके हलके हाथों से पकाना है चलाना है पूरा सारा कुछ मिक्स करना है और इसको लो फ्लेम में लिट को लगा लगा के पेशिंसली पकाना है पांच मिनिट बात देखिए दही ने बिल्कुल पानी छोड़ दिया है ये जो एकसेस ओयल है ये भी दही का ही कमाल है हमने कोई पानी कोई एक्स्टर ओयल इसमें एड़ नहीं किया है और इसको थोड़े थोड़े देर में पांच साथ मिनिट के बीच बीच में चला के इसको लिड लगा लगा के पकाना है अगें साथ आठ मिनिट बाद मैंने लिड हटाया है और इसका काफी अच्छा कलर आने लगा है और जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो दीरे-दीरे सूखने लगी है तो हमें इसको बिल्क झाल झाल तो ग्रेवी का पूरा वीडियो मेंने शेयर किया और यह हमारी चिकन बिल्कुल रेडी है बिर्यानी के लिए और आप हम इसको लेयरिंग जो हमारी बिर्यानी की मेन जो प्रोफिशन होता है बिर्यानी को सर्फ करने के पहले तो अब मैं बिर्यानी का लेयर लगाऊंगी तो जिस तरीके से में चावल को पहले थोड़ा मोटा लेयर रहेगा क्योंकि नीचे हम गयस के उपर कढ़ाई को डिरेक्ट रखने वाले हैं तो चावल का एक मोटा लेयर इस तरीके से आप लगा देजिए और इसके कर दिया है और अब मैं इसमें हमारी बिर्यानी का जो जान है हमारी चिकन और उसकी ग्रेवी उसको एड़ करूंगी तो धीरे-धीरे मसालों के साथ पूरा जितना ओयल है जितना भी ग्रेवी है और चिकन के पीसे सारों को ऐसे ही धीरे-धीरे प्लेस करिए राइस के ऊपर ताकि इसका जो फुल ग्रेवी का जो टेस्ट है वो राइस के साथ पुरा मिक्स हो जाए और खाने में काफी वो डिलिश्यस लगए अगेन मैं उपर से राइस का लेयर लगा दूँगी हम दो बंदे हैं तो हमारे लिए इतना लेयर काफी होगा अगर आपके घर में कВANTITY जादा है तो आपको लेयर भी जादा लगानी होगी तो इस तरीके से मैं राइस का लेयर पुरा लगा दूँगी और राइस का लेयर पूरा लगाने के बाद मैं इसमें कुछ और चीजह आड़ करूँगी जैसे कि यह बिरियानी का étant मसाला है इसका भी मैं description में details share कर दूंगी तो आप वहां से देख लीजिए और ये मेरा दूद के अंदर मैंने केसर भीगा के रखा था वो चीज मैं इसके उपर spread कर रही हूं अगर केसर अविलेबल ना है तो आप हल्दी का इस्तमाल कर सकते हैं और इस तरीके से पूरा लेयर जब कंप्लीट हो जाएगा तो आप इसके उपर लिड लगा दीजिए और अब मैं इसको गैस के उपर प्लेस करूंगी तो गैस को पहले मैं ओन करके दिखा रही हूं कि गैस को मैंने ओन किया और इसका फ्लेम बिल्कुल लो लास्ट वाले पोर्शन पर रहेगा और उसके बाद मै मैंने बिर्यानी को इसके ऊपर बिठा दिया है दम के लिए यह 17-18 मिनिट तक मिनीमम रखना है यह आफ्टर 10 मिनिट का वीडियो है जो कि मैं शेयर करनी हूं आप लोगों के साथ और आफ्टर 20 मिनिट मतलब दम से उतार के मैंने दो मिनिट और रखा है इसको तो यह हमारी पूरी बिर्यानी बनने के बाद यह हमारा पुरा उसका लुक आया है और मैं सर्फ करके आपको दिखाते हूं कि इसका लेयर कितना अच्छा आया है तो अगर आपको यह बिर्यानी का वीडियो सच में पसंद आया है और आप घर पे ट्राइब करिए एक बार यह प्रोसेस म और खाने के आप घर पे बनाएए खाने के बाद अगर सच में अच्छा लगता है तो मुझे पॉमेंट में बताईए कि कैसा बना था और आप लोगों कैसा लगा तो बैट सिट बाए बाए